Hello friend, welcome to study news. वैदिक काल के लोगों के आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक एवं धार्मिक जीवन को जानने के लिए वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया गया है, पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो इस वीडियो में आज हम पूर्व वैदिक काल को जानेंगे। सो let us start. पूर्व वैदिक काल का समय 1500 से 1000 बीसी के मध्य माना जाता है। अगर हम पूर्व वैदिक काल के राजनीतिक जीवन के बारे में जानें तो ऋग्वेद के अध्ययन से ऐसा प्रतीत होता है कि उस समय के लोग कबीलाई संगठन बनाकर रहते थे, जिसे जन कहा जाता था। और यह भी स्पष्ट हुआ है कि जनजीवन के वातावरण में युद्धों, आक्रमणों एवं जनसंहार हुआ करता था। जातियों के आंतरिक और कबीलों के एक दूसरे कबीलों के मध्य युद्ध के अनेक प्रमाण मिले हैं, जिससे यह स्पष्ट होता है कि ये लोग कोई विशेष स्थायी जीवन यापन नहीं करते थे। कबीलों के देखरेख के लिए एक मुखिया नियुक्त किया जाता था, जिसे राजन या राजा कहा जाता था, जिसके सीमित अधिकार होते थे। और राजा की सहायता के लिए समिति, सभा, विदर्भ, गढ़ के रूप में सहायक संस्था बनाए गए थे। इन संस्थानों के अलग-अलग कार्य हुआ करते थे। जैसे समिति पूरे कबीले के आम लोगों की संस्था थी, जिसमें महिलाएं भी भाग लेती थीं। सभा कबीले के कुलीन, शिक्षित व उच्च वर्ग के लोगों के लिए होती थी, जिसमें सीमित संख्या होती थी। विदर्भ संस्था में उपज व लूट के सामान के विभाजन संस्था थी। ये संस्था सबसे प्राचीन संस्था थी, इसमें भी महिलाएं भाग लेती थीं। और गण संस्था भी कुछ कुछ सभा संस्था जैसी ही होती थी, इसमें भी कुलीन वर्ग के लोग शामिल होते थे। राजा के कार्यों में मदद करने के लिए कई अधिकारियों की भी नियुक्ति होती थी, जिन्हें रत्नीन कहा जाता था, जैसे पुरोहित, सेनानी, पूरल और स्पर्श आदि अधिकारी होते थे। इस काल में नियमित सेना का अभाव था और बलि व्यवस्था का भी प्रचलन था, जो लोगों की स्वेच्छा पर निर्भर था, जो कर के रूप में लिया जाता था। इस काल में न्याय व्यवस्था का ज़्यादा उल्लेख नहीं मिलता है। अब जानते हैं पूर्व वैदिक काल के लोगों के सामाजिक जीवन के बारे में। इस काल में लोगों का सामाजिक जीवन समतावादी और वर्णविहीन समाज था। वर्ण समाज की रूपरेखा ऋग्वेद काल के अंतिम चरणों में देखा जाता है। वर्ण व्यवस्था उनके कार्यों के आधार पर निर्धारित की जाती थी, जिसे पुरुष सूक्त प्रधान माना जाता था।
वर्ण व्यवस्था का उल्लेख नौवें और दसवें मंडल में मिलता है। परिवार में पुरुष मुखिया का नियंत्रण होता था, लेकिन इसका यह अर्थ नहीं है कि स्त्रियों का आदर व सम्मान नहीं होता था। इस काल में महिलाओं को शिक्षा प्राप्त करने की पूरी स्वतंत्रता थी और पुनर्विवाह, उपनयन संस्कार, नियोग प्रथा व सभाओं में भी जाने का पूर्ण अधिकार था। और दहेज प्रथा, बाल विवाह जैसी प्रथा का कोई प्रचलन नहीं था। इस काल में कुछ कार्यों के लिए दास प्रथा का वर्णन मिलता है। परिवार व कुल कबीलाई समाज में सबसे छोटी इकाई होती थी। लोग शाकाहारी व मांसाहारी दोनों होते थे और मनोरंजन के लिए नृत्य, पाषाण खेल, घुड़दौड़ के साधन होते थे। अब जानते हैं आर्थिक जीवन के बारे में। ऋग्वेद में लोगों के भौतिक जीवन में पशुचारण का विशेष महत्व था। गायों को इस काल में युद्ध का मुख्य कारण माना जाता था। पशु ही संपत्ति का मुख्य अंग और दक्षिणा की वस्तु समझी जाती थी। कृषि क्षेत्रों के अतिक्रमण की अपेक्षा मवेशियों की चोरी अधिक गंभीर समस्या थी। रई यानी संपत्ति की गणना मुख्यतः मवेशियों से ही होती थी। गायों के अतिरिक्त बकरियाँ, घोड़े, भेड़ भी पाले जाते थे। पशुचारण सामूहिक रूप से किया जाता था। पशुचारण की तुलना में कृषि का कार्य ज़्यादा विस्तृत नहीं था। गाय के बाद घोड़ा दूसरा प्रिय व प्रमुख पशु था। ऋग्वैदिक अर्थव्यवस्था के सर्वेक्षण से केवल निर्वाह अर्थव्यवस्था का ही आभास मिलता है, जिसमें उद्योगों का ज़्यादा विकास नहीं हुआ था। उद्योगों में केवल रथकार, बर्तन बनाना, बढ़ईगिरी जैसे छोटे उद्योग शामिल थे। और व्यापार विनिमय में केवल आंतरिक व्यापार, यानी एक कबीले से दूसरे कबीले के मध्य होता था। इस काल में मुद्रा की खोज नहीं हुई थी। सामानों का आदान प्रदान कर कर व्यापार किया जाता था। अब जानते हैं धार्मिक जीवन के बारे में। ऋग्वैदिक कालीन धार्मिक जीवन तथा उस समय के लोगों की सैद्धांतिक मान्यताएँ तत्कालीन भौतिक जीवन से अत्यधिक प्रभावित थी। ऋग्वैदिक देवकुल में अनेक देवताओं व देवियों का स्थान मिला है। ये सभी देवता प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक भी हैं। इन देवी देवताओं को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है, अंतरिक्ष के देवता, पृथ्वी के देवता और आकाश के देवता के रूप में। अंतरिक्ष के भगवानों में इंद्र, मारुत, रुद्र व वायु प्रमुख हैं। पृथ्वी के भगवानों में अग्नि, पृथ्वी, सोम और बृहस्पति और आकाश के भगवानों में सूर्य, वरुण, सविता, उषा व विष्णु प्रमुख हैं।
इंद्र देवता सबसे प्रमुख माने गए हैं। इनका उल्लेख 250 बार मिलता है। इन्हें पुरंदर भी कहा गया है, जिसका अर्थ किला तोड़ने वाला होता है। अग्नि देवता मध्यस्थता देवता के रूप में माने गए हैं। इन्हें भगवान और मानव के बीच के देवता के रूप में माना गया है। वरुण देवता को वर्षा और समुद्र के देवता के रूप में माना गया है। सविता देवी को चमकती हुई सूर्य की देवी के रूप में माना गया है और गायत्री मंत्र का उच्चारण भी इन्हीं के द्वारा हुआ है, ऐसा माना गया है। मित्र देव को उगते हुए सूर्य का, अश्विन देव को चिकित्सा के देव के रूप में और पूषण को पशुओं और औषधियों के देवता के रूप में माना गया है। सोम देवता को वनस्पति के देवता के रूप में पूजा जाता है। तो ये थी पूर्व वैदिक काल से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.